Exercise 9.2 का क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन में दिया हुआ है, If E, F, G and H are respectively the midpoints of the sides of a parallelogram ABCD, show that area of EFGH is equals to half of the area of ABCD. देखो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। क्यों इंटरेस्टिंग है ये मैं अभी आपको बताता हूँ। कुछ देर प-, कुछ वीडियो पहले मैंने आपको इंट्रोडक्शन पार्ट में ये बताया था कि अगर दो पैरेललोग्राम सेम बेस को शेयर कर रहे हों और सेम पैरेलल लाइंस के बीच में आ रहे हों तो उनका जो एरिया होता है वो सेम होता है। ठीक है, तो यहां पर स्टूडेंट्स को ये कंफ्यूजन हो सकता है कि यहां पर दो पैरेललोग्राम दिए हुए हैं और दोनों ही पैरेलल लाइंस के सेम पैरेलल लाइंस के बीच में आएंगे। ठीक है, देखो क्या होगा, ए बी सी डी आप ड्रॉ करोगे, फिर उसके बाद उनके मिड पॉइंट्स ले लोगे और वहां पर एक और पैरेललोग्राम बन जाएगा। लेकिन कंफ्यूजन क्या होगा, यहां पर देखो दो पैरेललोग्राम का एरिया तब सेम होता है जब उनका बेस भी सेम हो और दोनों सेम पैरेलल लाइंस के बीच में आ रहे हो। यहां पर क्या हो रहा है, दो पैरेललोग्राम तो हैं, दोनों, अ, पैरेलल लाइंस के बीच में भी आएगा, लेकिन दोनों का बेस सेम नहीं होगा, इसलिए दोनों का एरिया जो है वो इक्वल नहीं होगा। वही चीज आपको क्वेश्चन में बोला है कि अगर ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है और इनके मिड पॉइंट्स को अगर ज्वाइन कर दिया जाए तो जो क्वाड्रिलेटरल फॉर्म होगा उस क्वाड्रिलेटरल का जो एरिया है वो A B C D parallelogram के एरिया का हाफ होगा। ये आपको प्रूव करना है। ठीक है, तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कैसे सॉल्व करेंगे चलिए व्हाइट बोर्ड में देखते हैं। देखो क्वेश्चन में हमको गिवन है कि ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है जिसमें ई एफ जी एच जो है ए बी सी डी का मिड पॉइंट्स है और आपको ये प्रूव करना है कि area of E F G H जो है वो half of area of A B C D होगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखो अपन डायग्राम पहले कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं। ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है तो आप पैरेललोग्राम कैसे भी बना सकते हो, चाहे आप रेक्टेंगल बना लो, स्क्वायर बना लो या कोई भी दूसरा पैरेललोग्राम बना लो। ठीक है, तो ये एक पैरेललोग्राम बन गया, इसका नाम दे देते हैं ए बी सी डी। अब इनके मिड पॉइंट्स है ई एफ जी एच, तो मैं मिड पॉइंट बना लेता हूं। ये हो गया ई, ये हो गया एफ, ये हो गया जी और ये हो गया एच। अब इसको अपन अगर ज्वाइन करेंगे तो यहां पर एक और क्वाड्रिलेटरल फॉर्म हो गया। ठीक है, अब यहां पर देखो आपको प्रूफ करना है कि ये जो ई एफ जी एच है इसका एरिया जो है ए बी सी डी के एरिया का हाफ है। ठीक है, आपको पता है एरिया क्या होता है, इसके अंदर का स्पेस होता है। तो ए बी सी डी आप देख सकते हो बहुत बड़ा स्पेस है, उसके अंदर में ई एफ जी एच बना हुआ है। तो जब आप ई एफ जी एच बना रहे हो तो ए बी सी डी का ये स्पेस, ये स्पेस, ये स्पेस, ये स्पेस छूट गया है, तो ये जो पोर्शन है ये ई एफ जी एच का एरिया है। तो ऑब्वियसली ये जो एरिया है इस बड़े वाले, अ, पैरेललोग्राम से कम होगा। अब आपको प्रूव करना है कि ये कम कितना है, ये एकदम हाफ है, ये आपको प्रूव करना है। ठीक है, तो इसको प्रूव करने के लिए हम लोग को एक कंस्ट्रक्शन पहले करना पड़ेगा। आपको क्या करना है, ई एफ जी एच का एक डायगोनल ड्रॉ करना है। आपको एच से एफ तक एक डायगोनल बना लेना है। यहाँ पर, यहाँ पर सबसे पहले मैं कंस्ट्रक्शन लिख लेता हूं। कंस्ट्रक्शन, क्या कंस्ट्रक्शन करना है, join H F, H F को हम लोग को ज्वाइन कर लेना है। अब ये एच एफ क्या है, ई एफ जी एच का एक डायगोनल है। अब हम लोग क्या करेंगे, यहां पर देखो ये, अ, एच, एच एफ जो है डी सी के पैरेलल होगा, ठीक है, और ए बी जो है ये भी एच एफ के पैरेलल होगा। तो पहले हम लोग ऊपर वाले, अ, इसमें ले लेते हैं। देखो एच एफ और डी सी पैरेलल है। अब इन दो पैरेलल लाइंस के बीच में एच एफ सी डी ये एक पैरेललोग्राम हो गया और जी एच एफ ये एक ट्राइंगल हो गया। तो दोनों का बेस सेम है एच एफ और दोनों ही पैरेलल लाइन के बीच में लाई कर रहे हैं। तो इस कंडीशन में क्या होता है, इस कंडीशन में एरिया ऑफ ट्राइंगल जो है E, uh, triangle G H F, G H F is half of area of किसका, एच एफ सी डी का, ठीक है। दोनों का बेस सेम है और दोनों सेम पैरेलल लाइंस के बीच में आ रहे हैं, तो इस, इस तरह का उनके बीच में रिलेशन बनता है जब एक ट्राइंगल और एक parallelogram same same parallel lines और सेम बेस के बीच में आते हैं। अब इसको दे देता हूं मैं इक्वेशन नंबर 1। सेम केस आप नीचे में देखोगे तो यहां पर ई एच एफ ये एक ट्राइंगल है और एच एफ बी ए ये एक पैरेललोग्राम है। अब इन दोनों पैरेलल, ये जो दोनों ही डायग्राम है सेम पैरेलल लाइंस के बीच में है और दोनों का बेस जो है वो सेम है एच एफ, ठीक है। बेस कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, सेम पैरेलल लाइंस के बीच में कैसे आता है, ये सब चीज हम लोग पिछले एक्सरसाइज में छी-, सीख चुके हैं। पिछला एक्सरसाइज जो था वो सिर्फ प्रैक्टिस के लिए था ताकि ये आइडेंटिफाई करना आप सीख जाओ कि सेम बेस में और सेम पैरेलल लाइंस के बीच में कैसे आप डायग्राम को फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है। तो यहां पर ये करेंगे हम लोग, फिर सेम चीज होगा, इसका जो एरिया होगा एच एफ ई का या ई एच एफ का, area of E H F is equals to half of the area of H F B A, H F B A. इसको दे देता हूं मैं इक्वेशन नंबर 2 को। अब इन दोनों इक्वेशन को अगर अपन ऐड करें, मैं लिख लेता हूं यहां पर add equation number 1 and 2, तो लेफ्ट हैंड साइड वाला लेफ्ट हैंड साइड के साथ ऐड होगा, area of G H F, G H F plus area of E H F, ये इक्वल होगा half of area of H F C D plus half of area of H F B A. <clears throat> अब थोड़ा सा ध्यान देना, जी एच एफ ये है अपना जी एच एफ और E H F, E H F, अगर इन दोनों को ऐड कर दिया जाए तो देखो ये ऊपर वाला ट्राइंगल प्लस नीचे वाला ट्राइंगल क्या बन जाएगा, ई एफ जी एच, ये पूरा पैरेललोग्राम बन जाएगा, ठीक है। तो मैं लिख लेता हूं area of E F G H Is equals to, यहां पर देखो हाफ हाफ दोनों में मैं कॉमन ले लेता हूं, एरिया भी दोनों में ए आर कॉमन ले लेते हैं। अब आप देखो H F C D, H F C D ये ऊपर वाला portion plus H F B A, H F B A ये वाला पोर्शन, ठीक है। तो ये प्लस ये, तो हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, ए बी सी डी लिख सकते हैं, ठीक है। बहुत सिंपल, ये आ गया ए बी सी डी। तो यही चीज अपन को यहाँ पर प्रूफ करना था, ठीक है। तो ये हो गया एक्सरसाइज 9.2 का सेकंड क्वेश्चन, और इसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो में थर्ड क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।